दोस्तो आपने बहुत बहुत सारी VyTubers को बूलते वे सुना हो गया कि मैं उपर आई बटन में आपको वीडियो का लिंक दे रहा हूं आप मेरी वीडियो को आप पर चेक कर सकते हैं तो दोस्तो जो i button होता है वो आपकी help करता है आपकी views बढ़ाने में आपका watch time बढ़ाने में और indirectly आपकी किसी already बनी हुई video को promote करने में यानि आप जिस topic पर अभी बोल रहे हैं उसी से related अगर आपने कोई video बना रखी है तो उसको promote करने के काम आएगा तो वही मैं आपको इस video के अंदर आज बताऊंगा कि आप किस तरह से i button को लगा सकते हैं और आपके subscriber and views और watch time को gain कर सकते हैं तो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नवीन और स्वागत आपका मेरे channel techno visual में चले श्रिगनेश करते हैं तो चले दोस्तों देखते हैं किस तरह से आप i button लगा सकते हैं i button लगाने के लिए आपको जाना पड़ेगा Google Chrome में आप इसको laptop से भी कर सकते हैं और यहाँ mobile से भी कर सकते हैं मैं आपको mobile से ही बता रहा हूँ आपको Google Chrome में जाना है और आपको YouTube सेर्च करना है यूटूब पर सेर्च करने के बाद आपका इस तरह से आ जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है उपर देखें तीन डॉट्स आपको दिखाए देने उस पर क्लिक करना है और जो desktop साइट का option है इसको on कर देना है ताकि आपका as a laptop यहाँ पर आपके यूटूब उपन हो जाए तो इस तरह से आपका interface उपन हो जाएगा उस तरह से आपको आपके चैनल पर क्लिक करना है जो नाम है उपर देखिए चैनल का logo उस पर क्लिक करना है फिर यहाँ पर YouTube Studio का आपको option मिल जाएगा YouTube Studio पर आपको क्लिक करना है तो YouTube Studio पर क्लिक करना के बद आपके सामने इस तरह से option आ जाएगा आपके YouTube account खुल जाएगा उसके बद देखिए आपको यह ऊपर second option दिखाई दे रहे वीडियो का इस पर क्लिक करना है तो इस पर क्लिक करने के बद आपके सामने आपके सारी वीडियो जाएगी तो जिस वीडियो में आपको आई बटन लगाना है उस वीडियो पर आप क्लिक कर दीजिए तो क्लिक करने के बद इस तरह से आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा आप देखे राइट सेड में यापर दो ओप्शन है एंड स्क्रीन एंड कार्ड्स तो कार्ड्स जो है वही आई बटन होता है तो कार्ड्स पर जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से जो है ओपन हो जाएगा तो आपको देखे यहाँ पर ऊपर वीडियो का निशायन दिखाई दे रहा है इसी से हम आई बटन लगाते हैं तो उससे पहले आप देख लिजिए आप किस जगह पर आपका आई बटन लगा सकते हैं यानि किस जगह पर आपने पर्टिकुलर उस वीडियो के बारे में बोला है आपके वीवर रूख आपके सब्सक्राइबर को कि इस वीडियो का लिंक आप उपर आई बटन में चेक कर सकते हैं तो आपने वो जो है दो मिनट तीस सेकेंड पर बोला है आपका सेट हो गया है आपका करसर देखिए दो मिनट तीस सेकेंड पर आ गया है अब आपको क्या करना है आपको ओपर वीडियो के सामने जो प्लस का निशान उस पर क्लिक करना है जैसे आप प्लस के निशान पर क्लिक करेंगे आपके सामने आपके जो सारी वीडियो आ जाएंगे जीतनी आपने अभी तक बनाई है तो जिस वीडियो के आबारे में आपने बोला है कर्स जो है सब्सक्राइबर को विवियर को कि आप आई बटन लों देख पाएंगे उसी वीडियो के उपर आप क्लिक कर देज़ें तो मैं इसको लेके बोला है तो मैं इसको वहाँ पर क्लिक कर दूँगा तो देखिए आपका blue color में highlight होगा जहाँ पर आपका cursor है 2 minute 30 second पर यह blue color में highlight होगा देखिए कितना बड़ा blue आ गया है इसका मतर यहाँ पर एक वीडियो आपकी लगी हुई है और उपर भी आप screen में देख सकते हैं किस तरह से आपको show होगा आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं zoom करके आपको दिखा जैता हूँ देखिए मैंने जो लगाया था how to make subscriber bell intro in kindmaster तो यह मेरी यहाँ पर वीडियो आ गई है तो इसी तरह से आपको जो है i button show होगा तो आप जब इसको चाहें और भी लगा सकते हैं यहाँ पर तो मैं यह की लगा कि आपको दिखा रहा हूँ उसको आपको simply save पर click करना है तो जैसे आप save पर click करेंगे आपका जो i button लग चुका है अब जैसे आपका viewer पहुँचेगा 2 मिनट 30 सेगेंड पर तुरांट उसको वहाँ पर उपर i button में show हो जाएगा suggestion में कि आपने जिस वीडियो के बारे में उसको बोलाया देखने के लिए तो इसी तरह से आप अपना i button set कर सकते हैं तो दोस्तो देखा आपने किस तरह से आप बहुत ही आसानी से आपके mobile की help से ही आप i button लगाना सीख सकते हैं और आपके views और subscriber और watch time बढ़ा सकते हैं तो दोस्तो इतना ही था इस वीडियो में आई होप आप लोगों के वीडियो काफी पसंद आई होगी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को like कर दीजिए और share भी कर दीजिए आपके friends लोगों के साथ और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूले ताके इसी तरह की वीडियो आपको feature में मिलती रहें सो इसी information के साथ good bye